अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। आपको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर Imam and Malta TV में। आज माल्टा की आइडेंटिटी माल्टा की तरफ से आज एक न्यू अपडेट है। आज वो अपडेट लेके आया हूँ मैं आप लोगों के बीच में और हमारे भाइयों के बीच में जो नए अप्लाई करने वाले हैं ये उनके लिए भी है, जिनका आईडी रिन्यूअल होता है ये उनके लिए भी है। और इसी में बोलूँगा, कुछ अपने बारे में बतलाऊँगा और कुछ जो नया अपडेट है उसके बारे में बतलाऊँगा 2024 में क्या लागू हुआ है, ठीक है। और बतलाने से पहले मैं आप लोग को कुछ दिखा भी दूं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मेरी कंपनी में जब मैंने अप्लाई किया था डॉक्यूमेंट, सब आदमी जितने मेरे आदमी आए थे मेरे कंपनी में, तो सबसे पहले हमारा एक सलीम आया था, वो भी दुबई से, जिसका आज मैंने उसका आईडी रिन्यूअल कराया है एक साल के बाद, क्योंकि फाइनली उसका एक साल हुआ। तो उस विशेष में ज़रूर बात करूंगा और ये चीज़ आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि आप लोगों को भी कल हो सकता है कि पे करना पड़ेगा पैसे, और ये आपको भी नॉलेज होना चाहिए। आइडेंटिटी माल्टा में जो अप्लाई करने वाले हैं जितने मेरे भाई, ये उनके लिए है ख़ास करके। जैसे कि सबको पता है आइडेंटिटी माल्टा अब आइडेंटा हो गया है, और ये है सलीम का हमारा डॉक्यूमेंट है, मैंने खुद अपने मोबाइल से ही पे किया। और सबसे पहले तो वो ज़रूरी है क्या, सलीम का आईडी जब आएगा तो मैं आप लोगों को दिखाई दूंगा। ख़ास करके मैं पहले दिखा दूँ आप लोग को जूम करके कि टोटल अमाउंट 300 यूरो, जैसे ही देख लीजिए, ये आप लोगों को दिख रहा है 300 यूरो है ना। ये 300 यूरो मैंने खुद अपने रिवोल्ट से ही मैंने पे किया था। और अब जो पहले हम पे करते थे 280 यूरो 50 सेंट, अब हम उस जगह पर पूरा 300 यूरो इन्होंने कर दिया है। उसका फीस, आइडेंटिटी माल्टा का फीस अभी बढ़ा दिया है 2024 में। और मेरे जितने भाई आने वाले थे जो बोले थे ये लोग कोर्स कराने के लिए पाँच सौ पचहत्तर यूरो, तो अभी उस पर भी ये कंफर्म नहीं हुआ है, ठीक है। कंफर्म जैसा भी होता है मैं बतलाता हूँ। फ़िलहाल तो अभी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि मैंने खुद इनका रिन्यूअल कराया हुआ है। हो सकता है कि नए आदमी के लिए लागू हो गया हो, बट इस पर अभी कंफर्म नहीं हूँ। जैसे कंफर्म होगा मैं उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊँगा, क्योंकि आज अभी 2024 में जो करंटली लागू हुआ है, क्योंकि देखिए मैं अप्लाई किया तभी मुझे मालूम चलेगा। आप दूसरे तीसरे से पूछ के बतलाना तो उस पर कोई होता ना, कोई कंफर्म नहीं होता है। तो जो मेरे पास कंफर्म होता है मैं उसी पर बात करता हूँ, नहीं तो एक्स वाई जेड में कोई बात ही नहीं करता हूँ। तो माल्टा में यही एक नया अपडेट है फ़िलहाल तो, कि जो 280 यूरो फीस जो भरते थे हम लोग 280 यूरो 50 पैसे वर्क परमिट के लिए, अब वो उसको बढ़ा दिया गया है, 300 यूरो हो गया है, ठीक है ना। बाकी तो जो पहले था वो तो है ही है, फ़िलहाल ये नया है एक अपडेट, 300 यूरो हो गया हुआ है जो नई अप्लाई करने वाले हैं और जो इनका आईडी रिन्यूअल होगा उनके लिए भी।
अब मैं कुछ अपने बारे में बतलाता हूँ, क्योंकि देखो मैं एक तारीख का मेरा मेरा फ़्लाइट जो तेरह तारीख का था, वो मेरी फ़्लाइट साढ़े छः घंटा लेट हो गई थी, इंडिगो की फ़्लाइट थी। तेरह तारीख वाला तेरह को, तेरह दिसंबर का था हाँ तेरह दिसंबर की मेरी फ़्लाइट थी। तो वो मेरी फ़्लाइट क्या हुई थी कि छः, साढ़े छः घंटा डिले हो गई थी और तुर्की उससे माल्टा वाली जो फ़्लाइट थी वो मेरी कैंसिल हो गई थी। तो इस वजह से मैंने वो फ़्लाइट को रिफ़ंड करवा के और मैं वापसी चला गया था। मैंने फिर दोबारा फ़्लाइट नहीं ली, मैंने एयरपोर्ट से वापसी चला गया, एयरपोर्ट से निकल के बाहर चला, क्योंकि वो फ़्लाइट मुझे कब मालूम चली, जब मेरा बोर्डिंग हो गया था तब मालूम चला था तेरह तारीख को। तो मैंने बोला अब आके यहाँ पर दो तीन दिन क्या करूँगा, छुट्टियाँ वैसे भी चल रही है, फिर मैं आराम से चलूँगा। तो मैंने ट्रेन का टिकट बुक किया, मैं घर चला गया। घर जाने के बाद फिर मैं उधर से फिर मैंने फ़र्स्ट जनवरी को मैंने टिकट बुक किया था आईटीआई का, जो मैं हर बार सबको बतलाता हूँ। खास करके मेरे भाई जितने भी इंडिया से आने वाले हैं, खास करके वो कोशिश करें कि आईटीआई के बुक करें टिकट। उनका इमिग्रेशन भी बहुत ईजी है और फ़्लाइट भी बहुत अच्छी है। तो मैंने आईटीआई का बुक करा था। आईटीआई का जब मैंने बुक करा तो उस टाइम आईटीआई की ही फ़्लाइट थी दिल्ली से रोमा के लिए, रोमा से माल्टा के लिए। तो लास्ट मोमेंट पर जब मेरा बोर्डिंग होने गया तो वहाँ पर उन्होंने बतला दिया, बतलाया क्या, बोर्डिंग पर भी आ गया कि वहाँ से जो आईटीआई की फ़्लाइट है वो आपका माल्टा एयरलाइंस के साथ कनेक्टिंग कर दिया हुआ है, रोमा से आपको दूसरी फ़्लाइट मिलेगी सेम टाइम सेम वक्त में। तो लास्ट आपने देखा होगा, मैंने एक वीडियो छोटा सा क्लिप मैंने अपना उसमें डाला था मैंने इंस्टाग्राम पे, तो आप लोग देखा होगा वही माल्टा की एयरलाइंस थी। तो मैं फाइनली एक फ़र्स्ट जनवरी को यहाँ पर आ गया था, तो एक दो दिन थोड़ा रेस्ट में था। और एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा इस वीडियो के लास्ट में कि बात सही है भाई, किसी पराये को बुलाओ, किसी अपने को मत बुलाओ, कोई फ़ायदा नहीं है बुलाने के लिए। बुलाने के बाद बदनामी होती है और कोई और कुछ भी नहीं होता है भाई लोग, ठीक है। और एक हमारे भाई हैं, हमारे बड़े भाई हैं, मैंने वो चीज़ें उनके साथ डिस्कस करी थी, तो बस उन भाई ने हमें यही बोला था कि इमाम भाई आप जितने भी आदमी ले गए हो सब अनपढ़ों को ले गए हो, तो एकदम उनकी बात बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल एकदम वो बात सही है। सोच अपनी अपनी है, बट मैंने अपने तरफ से अच्छाई करी है, किसी के साथ बुराई नहीं करी है। अब कोई आके यहाँ पर गद्दारी करे तो वो अलग बात है। और ये देखिए, एक ये यूरोप तो चलो पहली बार है, आदमी सऊदी दुबई में जाता है, अगर कोई अपना आदमी ऊंचे पोस्ट पर होता है ना तो उसका जड़ काटने वाला कौन होता है, अपना ही आदमी होता है, कोई दूसरा नहीं होता है। बट इमाम फिर से बोलता है इस वीडियो में, ऑन रिकॉर्डिंग बोलता है कि इमाम एक इतना पेड़ मजबूत है कि उसको जल्दी कोई हिला नहीं सकता है और किसी में इतनी ताकत नहीं है कि कोई हिला दे, क्योंकि मैंने अपने इस कंपनी में प्यार कमाया है और एक मेहनत करके एक इज्जत कमाई है। अगर इन फ्यूचर कोई ऐसा मेरे साथ अगर हो रहा है, कोई ज़्यादा इंसल्ट वाली बात होती है ना, तो ये कंपनी मैं खुद अपनी मर्ज़ी से रिज़ाइन करके जाऊंगा। और इस कंपनी में मैंने ऑलरेडी दो बार रिज़ाइन डाला था, जो मेरा रिज़ाइन कैंसिल हो गया।
आप खुद सोच सकते हैं कि मैं एक महीने के लिए छुट्टी गया था, मैं दो महीना रह के आया हूँ, मेरी कंपनी आते मुझे जो रिस्पेक्ट दिया है वो मैं जानता हूँ। बाकी आगे क्या होगा वो अल्लाह मालिक है। देखिए किस्मत किस्मत आदमी को थोड़ा खुद से ही बनाया जाता है, ये ना कि घर बैठे किस्मत बनाया जाए। कुछ अपने ही गद्दार हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, वक्त आने पर दिखा दूँगा कि वो कौन गद्दार है और कैसे हैं, कैसी बातें करते हैं। मैंने ऐसे ऐसे आदमी को इस कंपनी में सस्ते रेटों में बतलाया कि वो जितना सोच भी नहीं सकते हैं, और इतनी इतनी बातों के लिए इतना बड़ा बड़ा मुंह फुलाते हैं, तो वो लोग मुंह फुला के मेरा कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर मेरे साथ बोलेंगे तो भी मैं खुश हूँ, नहीं बोलेंगे तो भी मैं खुश हूँ, मेरा कुछ भी नहीं कर सकते। एक चीज़ मैं बतला दूँ इस वीडियो में ख़ास करके, जिसकी बाजू में दम होगा और जिसके शरीर में दम होगा और जिसको नॉलेज होगा काम को, कोई माई का लाल दबा नहीं सकता है। दुनिया के कोई भी कोने में वो जाके काम कर सकता है और कोई भी कंपनी में। चमचई और पालिश वही मारता है जिसको काम नहीं पता है, जिसे कोई चीज़ का नॉलेज नहीं होता है, वो ही किसी का पिछवाड़ा धोता है, बाकी और कोई नहीं धो सकता है। तो इमाम के इस बाजू में इतना ताकत है कि ये कंपनी छोड़ूंगा तो मैं कोई भी कंपनी में जाऊंगा तो मुझे हथेली पर रखेगी, क्योंकि मुझे इतना नॉलेज है और मुझे अपने आप पर इतना विश्वास है। बहुत आदमी हैं जो जल रहे हैं और मेरे अपने ही हैं, दूसरे कोई नहीं। इसी कंपनी में मैं रखा हूँ, किसी का नाम ले लूँगा और वक्त आने पर वीडियो वीडियो तो दिखाऊँ दिखाऊंगा, चेहरा भी दिखाऊंगा कौन कौन आदमी है, बट मैं किसी को बोलूँगा नहीं। छोड़ो, अपने अपने नसीब कमा रहे हैं, कोई बात नहीं है। मैंने बुलाया, मैंने अपनी तरफ से अच्छाई करी है, किसी के साथ बुराई नहीं करी है, कभी किसी के साथ बुराई भी नहीं करूँगा, ना करूँगा, कभी भी नहीं करूँगा। जिसको जो गद्दारी करना करे, अगर मैं किसी के साथ गद्दारी करता हूँ, चाहे मैं किसी के साथ कुछ करता हूँ, तो देखने वाला ऊपर वाला है, मैं नहीं। इंसान तो कोई है ही नहीं, किसी के साथ अगर कोई कुछ कर रहा है तो दे, सज़ा भी वही देगा, सब चीज़ वही करेगा और इस दुनिया में भुगत के जाएगा और कहीं भी नहीं जाने वाला इंसान, ठीक है। तो बस हम तो ये बोलते हैं कि जो जिसको जैसा सोचना है सोचे, इमाम जैसा है वैसा ही रहेगा। और इमाम की इस कंपनी में क्या वैल्यू है सब जानते हैं, सबको पता है, फिर भी इतना बड़ा बड़ा पिछवाड़ा फुलाने से कुछ नहीं होता इमाम का, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। शुरू से लेके आखिरी तक दो साल हो गया इस कंपनी में, फिर मैंने दो साल का कार्ड लिया हुआ है। इन फ्यूचर अगर कंपनी में कुछ होगा तो मैं खुद लिख के रिजाइन दूंगा इस कंपनी में। और मेरे लिए बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कंपनियां हैं, हाथ में नॉलेज है, कंपनी बहुत है। मैं हमेशा खुश रहता हूँ, मेरे चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट होती है, कभी दुखी मन में नहीं होता। हाँ, कभी कभी हमारे अपने दुखी देते हैं तो कभी कभी मन भी दुखी होता है, क्योंकि दूसरा कोई नहीं होता है, वो हमारे ही अपने होते हैं। और हमेशा याद रखो, अपने ही जल्दी जड़ काटते हैं, ठीक है ना? जो हमारे अपने होते हैं ना, वही जड़ काटते हैं। और आइंदा ये चीज़ तो मैं इस खुलिया में बोलता हूँ, किसी हम पराये को बुलाएँगे, कभी अपने को नहीं बुलाएँगे। चाहे वो हमारा दोस्त हो, चाहे वो हमारा भाई हो, चाहे हमारा रिश्तेदार हो, चाहे कोई भी हो, ठीक है? ये एक सलीम है, ये सलीम, एक ये सलीम है कि दिल खोल के मैं इस पर विश्वास करता हूँ और इस ऑन रिकॉर्डिंग इस वीडियो बोलता हूँ कि ये मेरा छोटा भाई है, मैं इसको हमेशा छोटा भाई मानता हूँ। कभी जो मेरे सवालों को कभी कोई जवाब नहीं देता है आज तक, मैं इस पर हमेशा विश्वास करता हूँ। ये मेरे ऊपर विश्वास करता है, ये भी मुझे बड़े भाई की तरह मानता है, मैं इसको छोटे भाई की तरह मानता हूँ। बट कुछ आदमी हैं बहुत बेकार, बहुत निकम्मे और बहुत हरामखोर हैं, जो नमक खा के नमक हलाली करते हैं। अब वो कौन है वक्त आने पर मैं ज़रूर बतलाऊंगा इस वीडियो में। फ़िलहाल इतना ही बतलाना था इस वीडियो में और आपका भाई अलविदा लेता है। फिर कोई नेक्स्ट वीडियो में और नया कोई न्यूज़ लेके इस आएगा माल्टा की तरफ से, और माल्टा के लिए अपडेट देता रहूँगा, ऐसा कोई बात नहीं है। आपका भाई यहीं अलविदा लेता है। अल्लाह हाफिज़।